6 साल बाद अपनी बेटी से मिलने पहुंचे मौमाश्वमी तो भड़ा कुठी हसीन जहां हसीन जहां ने वीडियो बना कर मौमाश्वमी पर भोली ऐसी बाद जिसने सब को चौकाया हसीन जहां ने शमी को बेटी से मिलने के बाद दी ऐसी धम की जिसने मचाई संसनी भारती टीम के तेज़ गेनबाज मुहमेश्यमीन दिनों टीम मीडिया से बाहर है वो वंडे वर्ड कप 2023 के दोरान चोटील हो गए थी जिसके बाद उनकी सरजरी हुई वो भले ही समय मैदान से बाहर है लेकिन सुर्खियों में बने हैं इस बार मुहमेश्यमी अपनी परसनल लाइफ के चलते चर्चाओं में हैं उनकी एक्स वाइफ हसीन जहानी सूशल मीडिया पर कुछ पोस्ट किये हैं जो काफी वाइरल हो गए भारती तेज़ गिनबाद मुहमेश्यमी अपनी प्रोफेशनल लाइफ के अलावा परसनल लाइफ को लेकर लगातार सुर्खियों में रहती ही मुहमेश्यमी ने हसीन जहां के साथ निकाह किया था लेकिन अब दोनों का तलाक हो चुका है दोनों कपल की एक बेटी है जिसका नाम आयरा है अब मुहमेश्यमी अपनी 6 साल की बेटी आयरा से मिलने पहुँचे है जो अपनी मा हसीन जहां के पास रहती है हसीन जहां ने सूशल मीडिया पोस्ट कर इस बात की जान कर दी है साथ ही उन्होंने जम कर अपनी बढ़ास भी निकाली है सूशल मीडिया पोस्ट में हसीन जहां ने लिखा है चलो अल्ला का शुक्र है बेबो फाइनली अपने पीता से मिलने गई है और अल्ला हर एक दुश्मन से और बुरी नजर से मेरी बच्ची की हिफाज़त करी आज तो शमा और हसीब को नीद नहीं आएगी शमी एहमत को मुझे और मेरी बेटी से दूर करने के लिए घटी आपन और गंदगी भी है शमी के दिमाग में अगंदगी और लालच भी घुसा दिया लेकिन यही कहती है ना कि सबर का फल मीटा होता है मैंने खामोशी से सबर किया था और खुद के भरोसे सब कुछ मैंने सहाबी देखो अब बेटी और पिता फाइनली मिल ही गई अला अगर चाहे तो शमी भी सुधर जाएगा इंशाल्ला मेरे दुश्मनों के मूँपर जूते पड़ेंगे इंशाल्ला मैं सबर करके बैटी हूँ जानकारी के लिए बता देगी मौमई शमी और हसीन जहां साल 2018 से यह लव हो चुके हैं और इन दोनों के बीच में आपसी विवाद भी चल रहा है दरसल आपको यह भी बता दें कि हसीन जहां ने मौमई शमी पर घरेल हुईंसा और एक्स्ट्रा मेरिटल अफ्वेर के भी आरोप लगाई थी मौमई शमी और हसीन जहां ने 2014 में शादी की थी लेकिन शमी ने इसके आगे बढ़ते हुई वापसी की और वो इससमें टीमीडे के सबसे एहम गेनबाजों में से एक हैं भारत के शांदार खिलाडी मौमई शमी को पूरी दुनिया सलाम करती है लेकिन खोई ऐसा भी है जो दिन राद उनके खिलाब जहर उगलता रहता है और वो है उनकी पतनी हसीन जहां हसीन जहां ने अपने इंस्टापर कुछ ऐसा लिखा जिसे पढ़ने के बाद शमी के फैंस की धड़के ने बढ़ गई है लेकिन वो सोच रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ तो क्या सच में ये बहुत अच्छा हुआ है क्योंकि हसीन जहां की बाते इशारा कर रही है कि वो शायद अब क्रिकेटर से सुले की फिराक में है इस बार उनकी पोस्ट में शमी के लिए कुछ नर्मी दिख रही है फिलाल हसीन जहां की इस पोस्ट को देखकर शमी के फैंस खुश है क्योंकि उनका प्यारा क्रिकेटर अपनी बेटी की जुदाई को सेह नहीं पा रहा था और वो उसे बहुत ज़्यादा मिस करते हैं लोगों रे बाप बेटी की खुशी और सलामती की दुआई भी मागी है फिलाल इस बारे में शमी की और से तो कोई परतिकिर्या नहीं आई तो आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना है हमें अपनी राए कमेंट कर जरूर बताए साथ इस खबर को शेर करें और जुड़े रही हेडलाइन सु स्पोर्ट्स के साथ